अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा, तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए. मुश्किल में, मुसीबत में, मुसर्रत में, खुशी में, मैं तेरी रजा पर ही फक्त नास करूँगा, हर वक्त में, हर हाल में, हर काम से पहले, मैं नाम तेरा लेकी ही आखास करूँगा. नामस्ते वाज्या पत्तम विश्व मनुष्य रूपय, वायूर्यमो अगनि वरुणश शांकय, प्रजापतिस्वं प्रपीता महश्य, नमो नमस्ते सुसहस्त किजित्वय, पुनश्य भुयाती, नमो नमस्ते. कोपाल गिरिवर धारेनम श्रीक्रिष्ण नमो नमस्ते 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 सब्सक्रिफ्ट जान कर सकते हैं, मेरी बची बहुत खुशनसीब प्यदा होई है दस लाक उपे का मान लेकर काम्याबी के साथ घर लोत रहा हूँ याद रखना राज कुमारी की तरह दिनकी बिताए की बो हो तो ठीक है कप्टन लेकिन मेरा ख्याल है कि हमारे होते हुए तुम्हें आना नहीं चाहिए क्यों नहीं आना चाहिए तो अगर भावी को मालूम होगा तो ख़जब हो जाएगा शथल एसे पता ही नी चलेगा सथ्यान और पता चल भी गया तो क्या होगा नाराज हो जाएगी दोचा दिन बात नहीं करेगी साथा भी ख़ाना भी खाये और क्या कप्टन जहां दो भावी को मैं समझ पाईा हूं वो खाना खाए न खाए एक दिन जहए जारू खालेगी सत्यान मैं इस वक्त जिंद्गी के ऐसे मोर पर पहुंची को हूँ जहां से लोटना नामुम्किन है आज जिंद्गी में मेरा एक ही मकसद है तुम्हार तुम्हार क्यों है मैंने कभी सपने में भी नी सूचा था कि तुम इतना घिरा हुआ और नीच काम भी कर सकते हो पीता मैंने तुमसे प्यार किया अपने माभाप की मर्जी के बगर तुमसे शादी की तुम्हे अपना भगवान माला एक बार भगवान की पुजा करना भूल जाती थी लेकिन तुम्हारे चैलों की जूल को अपने माथे पे लगाना कभी नहीं भूली और तुमने तुमने मजे इसना बड़ा धोका दिया ज्यादा बखवास मत करो एक बात कान खोड़कर सुनलो गीता आज से इस खर में तुम बैसे ही रहोगी जैसे मैं रखोंगा परना चली जाओ जरूर जाओंगी मैं इसी वक्त तुमारा घर छोड़कर जाने है अपने लिए नहीं अपनी बैटी के लिए तुमने अभी जिस लड़की की जिंदगी और सची नहीं वो भी तो किसी की बैटी होगी और मैं नहीं चाहती कि तक दीर उस बदनसीब का बदला मेरी बैटी से ले जली जाओ यहांसे मेरी बैटी कन नहीं जाएगी आप ही के पास रहेगी बहें जड़ा बच्ची को समालना मैं इसके लिए दूद लेकर आती हूं ओ गाट वाट ट्रेजडी उस बदनसीब बाप पर क्या गुजरेगी जब उसे पता चलेगा कैप्किन मैं तुम्हें तरफातर पाके बारूगा बात साल बात साल गुजरने में जादर देर नहीं लगी कैप्किन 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 रंग्क अंग अंग कहाएं वोलतें क्यों streams कप्षिर वह तक क्यान利 के आंड़ पुले से दर आने, आप लेकिन हमेरे बची का क्या होगा? गत्तन, उसे दूर भीज़ देना चाहिए लेकिन कहाँ? किसे दूसरे मुल्क में है अच्छ तालिय भी हैसर कर लेगी और हमारी असलियत दूस पर दाई नहीं होगी ठीक है, तुमस कर जाँ जाँ मेरा सगो बंदेड़ आंकेल, आंकेल, आंकेल वाँ, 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 बहुत अच्छे क्यों आये हो यहाँ? तुमारे बच्चे को उसका हक दिलाने है यह जाँ कि अगर तुम चाहो तो उन दोनों कट्टन को जिंदगी भरूसी तरह नाच नच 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 रहें तुम कहना क्या चाहते हो? बहुत कुछ, मैं कहूंगा सिर्थ तुम सुनोगी अगर तुम्हे मेरी चाल पसंद आ गई तो वादा करो तुम दिंदगी भर उसका जिकर किससे नहीं करोगी वादा करते हूं कैसी बाते कर रहे हो इंस्पेक्टिव भीया इनको समझाने के बजाए उल्टा खत्रे के मूमे धकेल रहे हो खत्रे कैसा भाबी? और नहीं तो क्या जब से गाउं सुधार में लगे हैं नचाने कितने लोग इनकी जान के दुश्मन बन गए है आशा, जान दी, दी हुई उसी किथी हक तो यह है के हक अदा ना हुआ वाह, इंस्पेक्टर इंसान दुनिया में सिर्फ जीने के लिए नहीं आता बलके दूसरों को जीने का अंदाज सिखाने के लिए आता है मरना तो सभी को है दुनिया में कौन हमेशा जिन्दा रहता है राम अवतार लेकर आये थे दुनिया में, वो तो बगवान थे लेकिन वह भी नहीं रहे इंस्पेक्टर, इंसान वो है जो मरने से पहले अपना फर्ज ने पाजा रहे इंस्पेक्टर, यह बस्ती जिसे लोग काली बस्ती कहते है कुनाहों की स्याही ने इसे काली बस्ती का नाम दिया है लेकिन एक दिन ये स्याही जट जाएगी और इमान का सूरज यहां निकलेगा मैं न रहू, आशा न रहे, आप न रहे लेकिन मेरा बेटा जुरूर रहेगा मुझे विश्वास है, जो काम मैं पूरा नहीं कर पाया उसे मेरा बेटा जुरूर है यह सब कुछ सोचल वरकर की वज़ा से हुआ है सोचल वरकर पीता जी, हाँ बेटा बगत सिंको जो फांसी देने लगे थे तो उसे डरनी लगा बिलकुल नहीं वो देश के एक बहदूर सिपाही थे जानते हो तेरने के बजाए आखरी वक्त उनकी जुबान पर क्या था ठेरो, मैं तुए भी सुनाता हूँ मा पाग जा देजा, पाग जा झाल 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 कर दो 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 कर झाल झाल कर दो किर दो लुड़ दोना कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ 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 है मुझरिम का पता चला है जी नहीं मुझे किसी भी हालत में वो मुझरिम चाहिए आज तक मैं अपने फर्स को निबाने के लिए अपने जिन्दगी के साथ खेलता रहा जिस किसी भी मुझरिम का नाम मेरी फैल में आया मेरी हद कड़ी जरूर उसके हाथों तक पहुंच और क्यों तुम जिसके आपको तलाश है शाखा अपने साथियों से कहिए के मेरे रास्ते बिनाएं गोली नहीं चलेगी गाड़ी चला ये वरना मैं गोली चला दूंगा गाड़ी वोग लिजेश फिसाब यहां तक पहुंच आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया लिजेश ख़रो ने तो गोली चला दूंगा चलाएंगे कैसे गोली तो मेरी जेब में हैं बड़ी तकदीर वाले हो शर्माज अच्छी बहु मिली अच्छा घराना मिला और अच्छा दहेश भी मिला दहेश दहेश का नाम ना लो गोकलनाच जी ये बड़ा ही खत्रनाक इलाका है किसी डाकू को पता चल गया तो घजब ही हो जाएगा कैसी बाते करते हैं शर्माजी बस में तो सब अपने ही आदमी है चोड़ाकू यहां आएगा कहां से क्या हुआ ड्राइवर साथ बस क्यों लोग दी तुमने डाकू का नाम लिया डाकू आ गए डाकू कहा है डाकू बंदा हाजिर है बेटे नवी शादी हुई है न तेरी इस वस्ते खाली पिस्टोल होड़ा है ने तो पिस्टोल और हाथ दोन वड़ा देथा चल तुब्यूतर नीचे तेरा नहीं नवेली दुल्हन के जिसम पे किसी गयर मर्द का हाथ नहीं लगना चाहिए इसलिए बेटर रगे खुदी इसकी जिवर उतार के देदे में रगो सेथी आह उसनों अगरतु मेरा नाम जानता तो ना करने की मत नहीं होदी तेरे में मेरा नाम शाका है कि शाका खतालों यह यह लेथा अगए भापं जैन नकली साका कौन आफया यहां पर देदे पेटा, देदे उतार के सीवर, नहीं, नहीं पिता जी, नहीं कौन वो तो, शाका, शाका, मैं उपर आराम से लेटा हुआ था, लेकिन जब तुमने कहा, मैं शाका हूँ, तो मुझे जटका लगा, सारी दुनिया तो मुझे शाका के नाम से जानती है, ये नहीं शाका कहां से प्यादा हो गया, अच्छा, तो तू शाका है, बिलकुल भाय, चाहे तो पुलीस से पुछवा कर देख लो, अब देखो ना, तुम्हारा नाम भी शाका है, मेरा नाम भी शाका है, ऐसे कैसे चलेग बहुत खुश हुई आप देखे ना आपके हाथ में ये रिवॉल्वर आपके चम्चों के हाथ में इतनी लंबी लंबी बंदू के बात कुछ जमी नहीं का समभाई पैसा जम जाएगी प्यारे देख तो सही अल्ला बहुत बड़ा बाश्चा है ले पर रस्तम पगड़ अच्छा बेटा हम सही बेमानी क्या बात क्या बात क्या नम बला था हा रस्तम ये ले रस्तम कि में आख आई आख कर दो बहुति आख या आफ कमिशनर साथ इस तो भागने वालों पर तानी जाती है अपने आबने वालों पर नहीं आपको एक शागा की तलाश थी मैं तो दूसरा भी ले आया हूं क्या मतला मतलब यह कि यह नकली शाक है आज तक जितनी भी ट्रक यह बसे लूटी गई है सब इसी का कारणाम है इसका असली नाम कासम भाई है मेरे साथ साथ आप इसे भी गरतार कर लिए जालो शाका अला भूद बड़ा बाश्या है जालो हां मैं भी है भगवान पिरा लाख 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 शुट अरे जब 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 आरे अरे अरे मरने का इरादा है क्या अरे जब गुदादा को ना कर रहा है वाले चाहीं कुछ भी हो जाए आज मैं नहीं दूए रोटी मुझे भाग भूग ला गया क्या है कि दूसरों की रोटी छिनने वाले को सरकार और शाका दोनों माफ नहीं करते हैं जब किसी को पर जग्गा के हाथ पे आजाता है लो तो जग्गा उसे इतना मारता है के उसकी आने वाली दूसरें भी लंगडिया और लूली पादातियां हाँ अरे यह क्या लगा रखा है तुम दोनों ने अब आग कुछती लड़े से साथ इंडियन स्टाइल आप भी बैठी ना बड़ा मला रहा है शोड़ आप इंडियन स्टाइल ने चलो दोनों को काले खान शंभू दादा अब्दूलकरीम शाका भाई क्या है वे जब भी यह साला मिलने का दिन आता है अब उनको बड़ा रोना आता है तो फिर रो ले वे दिल हलका हो जाएगा तेरा अरे यही तो अपना दिल उल्टे स्टाइल का है साला अपन रोता है तो दिल हलका नहीं होता और भारी हो जाता है अपन दोनों का कोई नहीं अबे मां का तो पता होगा तुझे मां तुछाइड थी नहीं तो लल्लू क्या तू आस्मा से टपकता है अबे साले ये क्यों नहीं कहता के तू हराम की अउला रहे कर लिया टाइम पास सीमा अरे तुम्हारा मंगल सूतर मुन्य की दवाओं के लिए बेच दिया क्या? अपने सुहा के पवितर निशानी बेच दी? तु सारी जंदगी दूसरी औरतों की सुहा के निशानीया चुरा कर पेशते रहे क्या वो पवितर नहीं थी? आज तुम्हारी अपनी बीवी में उसे बेच दिया तो तुम्हें इतना तुम्हें क्यों हो रहा है? मा कैसी है? मा की बीमारी को क्या हाल है? मा को सब बीमारियों से हमेशा के लिए छोटकाला मिल गया है क्या? तरब तरब की मरी है बेचारी है मा मर गई मेरी मुझे हमेशा के लिए छोड़ गई कि मर्दे मर्दे पिचारि की जबान पर यही था, अगवान, तेरी बेटी की गुनाहों और की सुझा मुझे दे ग भेते पूर किसने अब भी… मा... मैंने मा को मार डाला. मैंने मा को मार डाला. मैं पापी हूं, मैं बुन्यू, सुर्यती, मैं पापी हूं. दुन मेरे यार दुन्यावाले अपने बड़े बेगाने है सुन मेरे यार दुनियावाले अपने बड़े बेगाने है दिल में तेरे याट है जिनकी वो भी तो बड़े अनजाने है सुन मेरे यार लुप लुब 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 रहके अंदेरों में रोशनी ढूंदता है गम देके किसी को क्या खुशी ढूंदता है रहके अंदेरों में रोशनी ढूंदता है गम देके किसी को क्या खुशी ढूंदता है कुछ न सोचें, कुछ न समझें देखो ये बड़े जीवाने है सुन मेरे याँ देखो न सी लेड़े जीवाने है तेरा सपना कहा है सब है ये पराए तेरा अपना कहा है क्यों ये सोच तारे तेरा सपना कहा है सब है ये पराए तेरा अपना कहा है तेरी तुशिया तेरे अर्मा सब जूठे अफसाने है सुन मेरे यार दुनिया वाले अपने बड़े बेगाने है सुन मेरे यार सुन मेरे यार यारे यारो सुन मेरे यारी वाले व्यार जयार विस्थिया वाले मिस्थिया भाले यार पिंचता क्या है? चलता है ना? भाई जान अरे बाबा तु ऐसा रोईगी तु मेरे से तु जाया नहीं जाएगा हसना अरे तु कासम भाई की भेन है साला कासम भाई जी दर से गुजरता है महला खाली हो जाता है और तु रोटी है? खिलास? अरे छे महीने का क्या पंधरा तीन में घुजर जाएगा असन सब दुकान से जाके बिंदास माले ना क्या कोई साला उशरी करगा पेट फट डालूगा उसका अरे क्या बलता हूं? अरे रोटी क्या है? अरे बहुत बड़ा पाद्शाह है अरे तु ऐसा रोग के बुलेगी तो आम या भूत मारेगा हांस के बुल अला बहुत बड़ा बाद्शाह है आई शबाश अच्छा मैं चलता हूं यह दे कैसा गूर की देख रहे ला है चल बैचल ऐसा देखता है जिसा कच्छा खा जाएगा अरे शाका कर आया ससुरल से अरे चाची कितनी देर से सीडियों पे तरह इंतजार कर रहा हूं आपकी बहुत दिन लगाएं ससुरल में क्या है कि चाची कि मेरा ससुर बहुत सक्त आजनी है इस बार आने का चांस ही नहीं दे रहा था आखिर टाइम पूरा करके यह आना पड़ा यह बता है दिन कैसे कटे मेरे ससुरलवलों का टायम डेवल है जितने दिन वो कहते है देरी क教 fon आ हम करदें थे तो नहीं है लेकिन सदा इतने कि बश्रम अमिश्किला इकी नुक्रवार्डएट कर बाते चक्किभी सबारते बंदर यह बलीट तो एक म्यरा मतलब है कritisम पुलीस में है। इस तरह तो कब तक ससुरा लाता जाता रहेगा। ऐसे क्यों नहीं करता। बहु को यहां क्यों नहीं बुला लेता। अरे चाची मेरे ससुर का बस चलेना। तो मुझे घरजमाई बना कर रख ले। के रहु के लिए दून। अरे बहु कुह गुगूँमाई नहीं चाची नहीं . तेरे बगर तो मैं ससुराल कीजर्मिमे न जा सकता। मैं तुझे कभी ने छी छूड़ूँगा। जब सारी दुनिया ने मुझे छोड़ दिया थी जब मैं अटे लाता। पिर सहारा हाई राम कौन हो तुम? चल बेटे अंदर चल मंदिल ने एक स्वामी जी आने वाले थी उने के दर्शन के लिए गई थी कल मैं तुझे भी वहा ले जाओंगी अरे चाची मैं किसी स्वामी के दर्शन करके क्या करूंगा मैं तो तेरे दर्शन करके ही समझ देता हूं कि मैंने भगवान की दर्शन वें शाका नास्ता इतने दिन कहां थे तुम बेटा और कहां जा सकता हूं मास्ता जी रह देकर दुनिया में एकी रिष्टदार तो रह गए मेरे ससुराल तो बेटा उनको यहां क्यों नहीं बुला लेकर अब कुछ दिने के लिए जाता हूं तो बड़ी मुश्किल से पीछे चुड़ा कर आता हूं अच्छा यह बिटा देखो एक मेरा काम कर दो देखो कितनी मुश्किल से मैंने स्कूल के लिए चंदा जमा किया है इन से मुझे दो पंखे करीद के लादे बिटा यह इन मासूम बच्छों का गर्मी में बुरा हाल होता है आजकल यह जप्या कर दो दो वादे चाहता कर दो दो यह जहां है वह बिटाग वादे अच्छाप हुआ है हुआ हुआ प्रिटीफ थाइट ब्लेसियो मीना गॉडबेसियो एक दिन तुम अपन कर नाम जुरूर चमकर अरे नाम का क्या बात करता है जॉन अंकल एक दिन तो हम तुमको चमकर डालेगा नौटीग अरे अपन इस बुढ़ामर में आप क्या चमकेगा चमक लेक डालेगा तब तुम्हारा ये तो सब तुम्हारा महरवानी अंकल तुमने हमको डांच सिखाया लडना सिखाया अरे वो तो कोई पन सीखता पन मोटर साइकल का आपपर बैटकर हाचा लाकी का धन्जा दो तुम दो महने में सिख गया उसको देखके अपने को भी सारा माता ऐसा क्यों? क्योंकि हमको ये त्रीक सिखने को पांच बरस लगा था सारी आंके क्योंकि क्योंकि हाग क्योंकि तिक समय प्या है क्योंकि आप कर दो कर दो कर दो बाद कर दो कर दो एक वी किंग एक कि रखाइब है हाई लगे अच्छा वेटे तुम गरेब बच्चों का ध्यान रखते हूं भगवान तुम्हारे बच्चों का ध्यान रखते हैं मनुष्य को उसके पाप पुर्ने का हिसाब इसी दुनिया में मिल जाता है आध लेकिन स्वामी जी इनसान तौ कदू कदू पर पाप करता है जै बेटे नहीं अंजाने में किया हुआ पाप आप नहीं क्यालाता भगवान उसे अवश्यमाफ कर देता है अरे वह बहुत दयालू है मनुष्य सारा जीवन पाप करता रहे सिर्फ एक बार उसके सामने सच्चे दिल से मापी मांग दे तो उसे वह अवश्यमाफ कर देता है बस स्वामी जी बस आपने तो मेरी धरस बाल दी मेरे मन को शांती दे दी जै हो स्वामी जै हो आप महान है कर दो आपने सच्चे लाग देथिए बार बैको पॉजफ फिर बारा बारा झालो सुछ पगर किरी ईाओear data खबर भी तो मज़े की लाया हूँ मोटर साइकल पर बैठके पाकेट मानने का कर्तब तो तुमने हमको दिखा दी लेकिन टांस करते हुए किसी की गले से लाखों का हर मारो तो मानू लाखों का हर? किसके गले में? सेट धरमदास की बेटी की गले में वो सोला बरस पाद इंग्लेंड से वापिस आई है वो इस खुशी में पार्टी दे रहा है और वो पहली बार लाखों का हार पहन कर इस पार्टी में आएगी वह ली और आपकेटास शाबश जाओ तयार बढ़े कैप्टल बिएगो, अठीक है जाओ वेल्कम, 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 वेल्कम बेटी खरिव, मेना को सबसे इंट्रूश कराम खरिशो कराम यह मुस्तर मिस्सदाट हलो मिस्टर मिस्स पोपी गोद्वानी मिस्टर मिस्स पामन डर्व, है मिस्टर और मिस्स टंडन हलो हलो और आप हैं मिस्टर मिस्स वालिय आप शिराजी आगरा निवासी मुझनाचिस के एक बुज़र्ग में मुभबत के अजीन यादगार ताज महल बनाया था आपके लिए हकीर तोफ़ पेश करता हूं यह किसकी तस्वीर है कैसे लगी आपको आठी है क्या सिर्व अच्छी मिया एक इस तस्वीर को देखर आप ऐसा नहीं लगता कि यह तस्वीर तस्वीर नहीं एक आप बिरी है एक सक्चा ही है कहानी नहीं इस अँर सुन वह तर उना मां मारम किजिए Daam शायद आपने तस्विर को गवर से नहीं जखा तस्विर में लड़के के हाथ में खास किसम की सिप्या है जो लड़की को बहुत पसंद थी यही इस तस्विर की नहीं बात है पुराने नहीं तस्विरों का हटेखत से कोई तालोग नहीं होता सचाई से कहानी का नहीं से पुरानी का दिवानी से जवानी का है क्या बाता तेरा वो रास्ता मेरा वो रास्ता सुन बसरे की हूर तेरा नहीं है कुसूर है जवानी का गुरूर जरा बोल आश्ता तेरा जो है रास्ता मेरा वो ही रास्ता तेरा जो है रास्ता मेरा वो ही रास्ता हिजर में कोई दिवावा न रोता उस नजर दुनिया में न होता मेहबल में कोई जाब न होता ये मिलना हर शाम न होता खिजा से बहार का, जीत से हार का दिश्मनी से प्यार का है क्या वाता तेरा वो राता, मेरा वो राता तेरा वो राता, मेरा वो राता मौतों पे कोई नाम न होता आखों में पैगाम न होता हुसन का कोई नाम न होता इश्क अगर बज नाम न होता नाज भरी नाज नी ओ हसीनों की हसी कर मुझ पे यकीन जरा बोल आश्ता तेरा जो है राश्ता मेरा वो ही राश्ता सचाई से कहानी का नहीं से पुरानी का दिवानी से जवानी का है क्या वास्ता तेरा वो राश्ता तेरा वो राश्ता तुम्हें दिल चाहिए दिलदार चाहिए इकरार चाहिए इनकार चाहिए तकरार चाहिए मेरा प्यार चाहिए ले ले मुझसे जो मेरे सरकार चाहिए मुझे जिन्दगी में एशो बहार चाहिए एक अपना अलद संसार चाहिए मुझे सोने और चांधी का अलबार चाहिए मेचे चाहिए तर पर चाहिए पर चाहिए नहीन माझे चाही तो… तेरे चैसा हादी चाही लगाएएएएएए शाषा पेटूआएएएएए शाषा पेटूआएए शाषाषी जही इन다 हार तो? जली जला करना दलीज और गी? कर दो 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 Eagles पोट चला। तेरे काम करने का स्टाइल मुझे पसल आया। सबकी आग में धूल जोककर पतली गली से निकल गई। अरे स्टाइल तेरा भी कोई कम नहीं। क्या मोटर बैट चलाता है। मैं तो कहती हूं सर्किस में नौकरी कर ले सुखी रहेगा। कि इतना बड़ा हाथ मारने के बाद नौकरी करने की जरूरूर्ती क्या है। तो, तो क्या तूछुडी करके भागा है। कोई खास चीज़ हात लगी होगी तेरे। तेरे या मेरे तेरी एक अधानभो मरो दिल ही जीत लिया। हाथ मारने से पहले वार्निंग भी दे देती हैं कैसी वार्निंग ये नाटक मेरे सामने नहीं चलेगा ऐसे पचासो नाटक में खेल चुकाँ हूँ चलो जल्दी से हार निकालो कैसा हार? क्या तुम मुझे चोड समझते हो? देखो बेभी मुझे मालूम है तुमने हार काँ छुपा रखा है मैं एक बहुत शरीफ आदमी थी अगर मैं अपने हातों से वो हार लेने की कोशिश करूँ तब तुम्हे एक हजार वोल्ल का जिटका लगेगा जल्दी सेहार निकालो निकाल की करई निकाल देखो ये लो ये लो थेंक यू टेट के रहे हैं लाल जी भाई सेट इसे खरिदने में तुम्हारी सारी जाइदात भिग जाएगी अच्छा क्या की मत होगी इसकी असी रुपए और बारा में नकली है भाया, नकली प्रश्चा आए हो रेट हुआ अप यह गोली तुमने चलाई है जी बात ही है कि मैंने इसे जान मुझकर नहीं मारा इसने मुझे पर हमला किया था मैं तो यह भी नहीं जानता कि कौन है तुम्हें जो कुछ कह रहा है पुलिस सेशन चलकर का हूँ प्लीज आव बेर साथ अवदार यह बाड़ी ले चलो अच्छा अच्छा समझ गया तो यह सरकारी पुलीस नहीं चोरबादारी पुलीस है तो आप मरे नहीं अच्छा तो आप यह मोजुद हैं समस्य गंभीर है अच्छा बच्चू मुझे धोके से यह ले तो आए अगर मुझे वहीं पता चलता कि यह वर्दी किराय की है तो यह वर्दी जूता चड़ी वहीं उतार कर पूरे शहर में परेड़ करवाता बहुत बोलता है माफ करना शाका तुम्हें यहां बलवाने की तक्लिश मैंने की थी सिर्फ वहार मेरे हवाले कर दो उसके बाद तुम बड़े अराम से अपने घर जा सकते हैं हार मेरे पास नहीं है शाका जैसे जैसे शराब मेरे हलक के नीचे से उतरती जाती है वैसे वैसे मेरा निशाना भी तेज होता जाता है यह देखो शाका यह फल है है न इसे खाने के लिए जबड़े की जरूरत होती है जब जबड़ा ही ने रहेगा तो इंसान की क्या हालत होगी बीचारे कुछ भी खाने के काबिल ने जहेगा दुनिया में सबसे बड़ी नेमत क्या है आंक अंधे को क्या चाहिए आंके दौलत नहीं क्यों शीतल अठी कहते हैं आंक नहों तो इंसान फिर भी जी लेता है लेकिन अगर हाथ नहों तो जिन्दगी मौत से भी बद्दर हो जाती है जब मैं तो आंखें बंद करके भाग तो वे आदमी का निशाना बना सकता हूं मैं तीन तक के नुबर और अगर उसके बाद भी तुमने हार का पता नहीं बताया तो तुम्हारी इन खुबसूरत आंखों के पीछे गोली ऐसे निकल जाएगी कि तुम पता भी नहीं चलेगा एक दो ठेहरो मैं बताती हूं हार उस टुपी वाले के लेफ पॉकेट में में-चले कीज़ा-गर में-चलेड में-चले के वर्फित आएगां इसांजिसितित विए प्रूद का आटिए-छलेती यह मैं-चले लिए कि आयाmin थे सामुवालसी मुझे ताति रूचर साब भगवाण के सी एस हार के बारे में डूच्य नहीं एक्सलेंट, वंदूफुल, बहुत काम की लड़की हो, लगो, इस लड़के को जाने दो, जी, इसे हमारे पास ले आना, लगो, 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 तुम्हें पुलिस क्यों ले गई थी चाची वो सब धूंगता धूंगता या तू आज तक मेरे साथ धूंग करता रहा क्या मतलब ऐसा लगता है तू मुझसे जूट बोला है मुझसे तू छुपा रहा है नहीं चाची नहीं अब तो महले वाले भी कहते हैं कि शाका क्या करता है इतने दिनों तक कहां गयब रहता है चाची याद रख शाका मैं सब कुछ बरडाश कर सकती हैं लेकिन पाप और बेमान कभी बरडाश नहीं कर सकती जानता है मैंने सोहागन होती हुए भी विध्वा की सिंदगी गुजारी लेकिन अपने उस पापी पती के पास कभी लोटका नहीं गई शाका शाका मैंने तुम्हारे दामन पर गुनाह का एक सीटा भी देखा तो मैं समझूगी तुमने मेरी मन पार प्यार का गला गोड़ दिया है उसे धोका किया है आधा है नहीं चाची मैं सारी दुनिया को दोका दे सकता अब ध़वान से जूड बोल सकता है कदुस्यна है और तुंसे नहीं बोल सकता है वो लोग पुलीस ऑरे नहीं थी चार सो बीस फरे भी थी वो लोग मुझे जबरदस्ती धोके से ले गए तेरे चर्णों की सोगन मैं सच क्यारों चाची सच क्यारों श्याका श्याका कैसे नहीं मिलता मीना जी प्रेम की आखें बहुत तेज है वो शरीच से आत्मों को ढूंकर निगाल सकती है तो हर कुछी बड़ी बात है मैं खुद हर लेकर आपके पास पहुंच रहा हूँ और अपने हाथों से हार आपके गले में पहनाओंगा इस बहाने तो बाते भी आपसे करने का मौका मिल जाएगा अभी तो सिर्फ टेलीफोन बंद हुआ है कुछ देर बात तुम्हारी आवास बंद हो जाएगी तुम में क्यों है शाका अपनी मर्जी का मालिक है जो जीव में आया करता है चाहां जीव में पहुंच जाता है शाका को रोकने वाला दिन्या में अब तो कोई पैता नहीं अज़ा तो कर दिया था लेकिन जाने से पहले तुमने अपने निशाने की कुछ कमाल दिखाये थे सोचता हूं जाते जाते मैं भी कुछ नमुने दिखाता जाओं तुमने तो सारे कमाल गुडियों पर दिखाये थे लेकिन मेरी गुडिया तुम बनोगे तेरी तो वा बच ये सिगरेट लो लो इसे अपने होटों से लगाओ लगाओ ने तो सिगरेट समय लूँ मिल उड़ा दूगा अगर ये होट न रहें तो तुम्हारा ये मुँँ जिस पर तुमने ये सिगरेट पकड़ा हुआ है ना सिगरेट पीने के काविल रहेगा ना बड़ी बड़ी बाते करने के तुम बड़े बुजदिर हो यार जब तुम गोली चला रहे थे मैं तुम शकरा रहा था मैंने तो अभी तक एक गोली भी ने चलाई और तुम पसीन पसीन हो गए शाका के सामने अभी तुम बच्चे हो जिसी भी और भी एक निकाल सकता हूँ तुम आगे बहुत स्मार्ट है शाका मान गए ना तो इसे भी लो इस नकली पिस्तोले तुमारी असलियत खुलकर रख दी के तुम कितने बहुत हुरो ट्री युए kite किलवर शाका तुम आदनी को पहचान तो लेते हो अजय ने तुम ने कहा था न कि शाप्व का मालेक आपड्या छिचाह यह वहां चला जाता है लेकिन यहानलोग मेरी मर्जी से आते हैं andy pride Base वार्चिक्षे जाते हैं very good यह कburst वहार तुमें इतनी आसानी से नहीं मिलेगा वेरी गलच वह कम गचाख़ कछ जिसका हाथ हुस हार पर पहले पाऴंच जाई हार उसका और जिसका हाथ नहीं पाँचा वो दूसरे के रहम कर अंपर, बना मुन्जू चान्य वो वो मुन्ण वो सून्छ वो हुआ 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 है कि मुझे अफसा है कि तुम हार गए है वह तो चीक है श्याका लेकिन तुम एक बात भूलते हैं इस वक्त भी तुम्हेरे कब जबे हो यहां से जाओ के कैसे हुआ है पॉर्ण है हुआ हुआ है कि अजिए जिए यह वर्ण अगर मैं हार ले गया तो उसके सामने तुम्हारी क्या इजड़ रही जिसके सामने तुम अपनी तारीफ के बुल बांदरे थे तुम तुम आदामी काम की लगतो ह। मेरे स oni साथ काम करोगा हम तो आजाद पंच्षी हैं कि नौक री करने क्या दिने नहीं कितना दोगे पीस जगा इतनी तुम्हें बात करने की फीस देता हूं तो फिर के चाहिए 50-50 तो चोर के घर में चोर चोर के चोर कारी का जंदा कर रहो काफी देर से लगता है बड़ा हाथ नहीं लगा तक। अविधा नहीं लगा। यह तो मैं देख चुकी हूं पिछटे दो घंटे से सारा घर चान मारा है, मैंने। सोने के तो क्या। चांदी की चीज हाथ नहीं लगी। तो तु यहाँ चोरी करने आय थी। नहीं यार आई तो थी तुझसे मिलना चाहती थी अरे यार खुश तो मैं तब से हूँ जब से तुझे देखा है अरे लाखों का हार कुर्बान कर दिया है तेरी जान बचाने पर जान बचाने का बहुत बहुत शुक्रिया अब महर्वानी करके मेरी प्रार्थना आपसे यहां से आप खिसको ठीक है यार आज के बाद नहीं मिलेगे तुझसे बहुत अच्छा वा तुझ बहु को ले आया बहु हां मैं इसे रोज कहा करती थी बहु को घर लेया इस तरह रोज ससुराल जाना अच्छा नहीं मुलनों वहां पड़ा रहता था आज इसने मेरी बात मान ली अरे चाची तुझस गलत समझ रही है मैं सब समझती हूं शर्म नहीं आती नीचारी पहली बार अपने घर आई है और तुने साथ ही रुला दिया हूं फिर कभी ऐसा किया न तो मैं तुझे कोईन पकड़ का घर से निकाल दूगी समझा आओ बहू लेकि मा जी आओ ना इससे बिलकुल मत डर ना है चलो अधिर जी अधिर की बच्छी आज वहार लेकर नहीं आए तो मैं उसे जान से माटा रहूँ अधिन तो उसे मा नहीं है तर आज ही क्यों नहीं उसे माटा रहूँ आज उसे माटा रहूँ अधिर माटा रहूँ आज सुभब बचने सज़ए अरे वह बहुराने कहां चले गए जाले गए पूँ पूँ गुद मॉनिंग क्यों रहू बहू कहां है वहू यहीं कही होगी बहूजी यहां तो कहीं नहीं कहां चले गए समझे तू बहुत कठो रहे तेरे मन में किसी के लिए प्यार नहीं मैं मैं भी हमेशा यही समझती रही कि तू मुझे अपनी मां की तरह प्यार करता है लेकिन अपने समझी तू वही करता है जो तरह मन में आता है नहीं चाची नहीं तुम अच्छी तरह जानती है मेरा इस दुनिया में कोई नहीं तुम ही मेरे लिए सब कुछ हो अगर तू मुझे अपनी मा की तरह समझता है तो जो बहु को लेआ लेकिन चाची मोफ तूस सुना नहीं चाहती अगर तो जिद्धी है तो मैं तूसं से दस गुणा जिद्धी हूँ अगर तु बहु को नहीं या तो तेरी कसा में जिद्या बतर नहीं करओंगी कभी ऐध बात नहीं चाहंगे पर दूम आज़ों पीजाए निवारी है आज़ेली का घाल्स तो ले ले। अज़ेली परसे मत देना यह गाय नहीं प्रैल है हाँ क्यों इसके पीछव पड़ों हाँ चाची यह दाल का कंकर गाएं दर्शन की बजाय बैल दर्शन करवा के हम सब का उलू बना रहा था ओरे लोगों को धोका देते हों तो ते शर्म नहीं आते नहीं माझी मेरी बात सुन लीचे माझी मैं तीन दिन से भूखा था मेरी जब में एक धेला नहीं था और रास्ते बेश्य वह बिमार बैल मिल गया दुनिया में ना उसका कोई आसरा था ना मेरा वह भूखा था मैं भी भूखा था माझी मैने सोचा मेरी वज़े से उसको घास बिल जागी और उसी घास की पेट के लिए इंसान को क्या क्या करना पड़ता है ठीक है जाजी अगर तुम कहती हो तो छोड़ जाते हैं चलो भाहियो चलो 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 बस बस खाना खाओगी चलो आओंगी चलो क्या बोली तू? मी जानार दूसरे की नाव में जानार तेरे को शरम नहीं आईगी अपने घरवाला को छोड़कर जाएगी आरे जारे काहे का घरवाला कड़कासाला खाने को भाकरी नहीं पहनने को साड़ी नहीं घूमने को नहीं तू घरवाला बनता है अरे अरे सुन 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 लाकर देगा तेरी सब लाकर देगा तेरे को यह शबत तु पिछला बरस भी खाला होता तब बस रहें कुछ ते की तरह का का दूसरे की मामले उन्टान रहता है अरे बरो बर्मन तो तू है तैसा अभी बग में तेर को छोड़ के जाती दूसरी की नामें अपनी गाउं को जाती अगबाई अगबाई में के तू जाओ नको बग मला सोड़ून तूजाओ नको क्यों चली हाथ अपना चुडा के मेरे जीवन की खुश्या चुडा के क्यों चली हाथ अपना चुडा के मेरे जीवन की खुश्या चुडा के जिसकी नगरिया बसाने चली तू मेरे घर में ताना लगा अग बई में के तू जाओ नको बग मला सोड़ून तू जाओ नको बग मला सोड़ून तू जाओ नको तेरि नत्मी में मोती लगा दू तेरे जूरे में कलिया सजा दू तेरी लखनी में मौटी लगा दूँ, तेरे जोडे में कलिया सजा दूँ ऐसा मैं दूँगा तुझे प्यार अपना, ये मैं के की दुनिया बुलादू एक बै बै के तु जाओ न को, अगबै मे के तु जाओ न को भगमला सोरूल तु जाओ न को बगमला सोड़ूं तुझाओं नचो अगा जाओ नखो मला सोड़ूं जाओ नखोगा ए ठैरो क्या शोड़ मजा रखा है अरे इंस्पेक्टर साहब मेरा घर तूटने से बचा लो मेरी बाइगो में को छोड़ कर जा रही है मेरा कुसूर सिर्फ इतना है कि मेरी बोट खराब होगी और दोन दिवास लागना बनने अरे कहां से लाओ नभी बोट चोड़ी करूं डाका डाका डार पर अभी तुमेर को इदर से नहीं ले गया ना इसको समझाओ ना अगर यह में को छोड़ कर गई तो मेरे दो छुटी जटी बाल बच्ची है उनका क्या होगा अगर तुम्हारी बीवी ऐसा करेगी तो तुम संबालो कर दो कर दो कर दो क्या वक्त गुजर जाने पर दिनों से प्यार भी मिट जाता है तुम्हें इतना भी याद नहीं कि समंदर के किनारे हम रेत के देर सी घर बनाते थे और मैं तुम्हारे लिए सीपियां ढूनकर राय करता था मिल गए मिल गए मिल गए मिल गए मिल गए मिलो मिना अरे वह यह तो सब सेपियों में से बड़ी फीपी है अग तुम्हारे पास कितनी हो गई पहले तो पहले तो अच्छा थी अब यह दो मिला के 19 हो गई क्या अठारा दो 19 के 20 अजीब बुदू लड़की है कितनी बार का है पहले के 18 और यह 19 और यह 20 अब याद रखना जब भी मैं कहूं अठारा और दो कितने तो क्या काएगी 19 हाँ बड़े बाप की बेटी हो ना बहुत पड़ लिख लिया है लेकिन मेरे साथ खेलते वक्त तो गिंती भी नहीं आते थी जब मैं पूछता था कि 18 और दो कितने होते तो क्या जवाब देती थी मालूम है 19 मगर तुम्हें कैसे मालूम कि उसका जवाब 19 हाँ करता था इसलिए कि वो जवाब में ही दिया करती थी एंडू करत पेला जवान थे लाँ ये समय । ढ ये समय पवाग nervous viet.. विंग उपू जे वाँ प्रे कि थी नहीं है एव लिए नहीं हाँ sont इश无हते ूदय Ł陰स मिन्पू. मिन्पू. चापू मिन्पू? मिन्झू. आज चाची चाची ये ख़बर सुझ चोर ने तीन रुपए बारा आने देखर जान छुड़ाई चोर ने पैसे क्यों दिये बताता हूं एक आदमी जो दो तीन दिन से भूखा था कहीं जा रहा था एक चोर में मौका देखकर उसकी पीट पर रामपूरी चाकू रख दिया है मरता क्या ना करता चोर को तीन रुपए बाहराने देकर जान चुड़ाने पड़ी उल्ते चोर ने पैसे दिये जान चुड़ाने के लिए अचीब बात ही सोला साल के बाद बाप बेटी का मिलाप वाँ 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 चाची फोटो भी छपी है अच्छा जड़ा देखू तो ले देख मेरी बेटी बेटी मेर में शुरो २ौौौ। मेरी बच्ची तो तु किते बड़ी हो गए रहstellung तु मुझे नहीं जाती जब तोम शालग होई थी ना तो तो बहुत छोटी थी हुआ मेरा मेरा मेरी तु मेरा जला मेरा मेरे चाची, बेटी ने पैचाना नहीं, ना? नहीं, चाची, रो मत, तेरे आशू बहुत किंती है, इन्हें गैरों पर मत लुटा, वो लड़की तेरी बेटी नहीं है, क्या, वो मेरी बेटी नहीं है, हाँ चाची, अगर मैं तेरी 16 साथ से खोई बेटी तुछ से मिला दू, तो मुझे क्या देगी, जो मांगों के दूगी, अपनी खोयोज बेटी को पाकर, मुझे भूलतो नहीं जाओगी, अरे बगले, भगवान के मंदिर से मिला हुआ प्रशाद कोई फैंक सकता है, कहां है मेरी बेटी, कहां मिली थे तुझे वो, चाची, कुछ लोगों को मैं वच्वन से तलाश कर रहा हूँ, जिन की वज़े से मैं अपने माबाब से बिछड़ गया था, उन्हें तलाश करते-करते, मुझे तेरी मीना मिल गई, अपस्पार गुझें, जर्जों करता है, पैस करती शीरे मंशें। बेटी, तुझे उस दिन जब मैने पहले बात देखा, तो समझे न सकी, कि मेरे मम का कि वांसु बनकर फूट पड़े शायद वो यही कह रही थी, कीता, यही तुमारी बेटी है, इसे सीने से लगा ला, अपने आप में छुपा ला, ताकि ताकि दुबारत तुमसे इसे कोई छीन न सके, शाका, तो फिर वो लड़की कौन है? मामी, बेटी बेटी, तुम्हे कितने बार कहा है, जब तक काम पूरा ना हो जाए, यह मत आया करो, तुम समझती क्यों नहीं? मैं सब समझती हूं मामी, लेकिन तेरे बगार मेरा दिन नहीं लगता, सब गयर नजर आते हैं, मैं जानी क्यों वो घर मुझे अपना घर नहीं लगता उस घर को अपना घर बनाने के लिए ही तुम्हे यह सब कुछ कर रहे हूं तुम अपने बाप के पास रहो, सही जगा पहुंच गई हो उस घर से जब तक तुम्हारे डोली ना उठे, तुम मुझे मिलना नहीं जाओ बेटी, तुझे मेरी कसम, मैं कहते हूँ जाओ, बेटी जाओ जाओ बेटी, जाओ ओ प्रेम, तुम समझते क्यों नहीं हाँ मुझे तुम से प्यार है, मैं शादी भी तुम ही से करूँगी वो तो ठीक है डार्विंग, लेकिन तुम इतनी बुरे बाप की बेटी हो क्या तुम्हारी रेडी, तुम्हारी शादी उसे करने के लिए तयार हो जाएंगे क्यों नहीं, प्यार के आगे दॉलत कुछ भी नहीं और फिर मैं तुम्हारे लिए सब कुछ ठुकरा के आजाओंगे नहीं डार्विंग, समत करना वो तो फ्राने समाने की बात है थी जब लैला ने मजुने के लिए अपना घर छोड़ दिया था आज कल की लड़कियां घर से बागती भी है तो साथ में समान लेकर आती है तो इसका मतला भी तुम मेरी दॉनब को चाहते हूं डार्विंग, मैं तो मजूदा जमाने की प्रेक्टिकल बात कर रहा हूं एक हो डार्लिंग, मेरी नजर सिर्फ तुम पर है और तुमें उससे को नहीं जीन सकता जानती हो, बच्पन से मेरे एक यादत रही है मैंने जिन्दगी में जब भी किसी को चाहा है उसे हमेशा हासल करके ही चोड़ा है अभी नहीं, शादी के बाद शादी होने तक तो अपनी घंटी बच जाएगी नो, बच कही घंटी एक कॉन है में का पथा इस रख डिस्टप कर रहा है हला, कॉनल सवामी जी, माफ कीज़ेगा सवामी जी मैंने तो घर का नोका समझाय था, मैं भी आज़र होता हूँ सवामी जी सवामी जी लास कला भिराजत छभी चाजत पून चंद सरद रैन युजियारी अधि प्यारी निर्की जोग जुगती जागरण जनहित बजाई बजाई मुरली अखंड मंडल जय गुरु दे जय हो, जय हो सवामी जी जय हो, जय हो उठ बच्चा, उठ हमारे आगे शीष नवाने से क्याला हमारे गुरु की शर्ण उन्होंने हमें भेजाई वरना तेरा सर्वनाश हो जाता हाँ, जो कन्या अभी अभी सफेद वस्त्रधारन की तुझसे प्रेम कर रही थी उसका मन काला है उसका रोम रोम मधुशाला है हाँ, उसके अंग-अंग में विश्फरा है विश्फ, बेसावजी, वो तो उससे प्रेम करती है हम दोनों शादी करने वाल है मौर्ख, कल के बाद अगर उसकन्या की छा भी तुझ पर पड़ी तो तू भस्म हो जाएगा तेरा घरबार जल जाएगा और तू सर्गों पर फीट मानेगा इसावजी यह आप क्या कहरे है ले यह तो हमारे गुरुदेव कह रहे आ जाए गुरुदेव उन्होंने नहीं राच सपन देखा और हमें तुम्हारी तरह भगाया और हमने आकर तुम्हें जगाया जाए गुरुदेव सब्सक्राइब बच्चा आखे मून ले गुरुदेव अपने आप नजर आ जाएंगे सब्सक्राइब बच्चा हमारे गुरुदेव काली टीकरी के मंदर पर विराजमान है सब्सक्राइब राजत चबिछाजत पूल चंद सरद रेन उजयारी अति प्यारी दिर्खी जोग जुकती जागरन जनहित बजाही बजाही पुरली अखंड मंदल प्रेम क्या बात हैं अरे तो परिशान क्यों हो एक अजीब अजीब उलजल में पड़ गया हूं यह तो सवामी जी आया थे ना इनके गुरुजी ने ने कहा है कि अगर मेरी शादी तुमसे हो भी तो मैं बबात हो जाँगा क्या और तुम्हें उसे मान लिया कि सवामी आमी सब पाखंडी होते हैं प्रेम ज़रूर उसका कुछ मतलब होगा तुमसे इसे बाते मत करो लेकिन मेरे मन में एक शक्सर होगया है जब तक मैं उस्वामी जीसे नहीं मिलेता मेरे मन को शांती नहीं मिलेगी तुम क्या में लोगे उसे मैं तुम्हें ले जाओंगी और आज तुम्हें बताओंगे कि यह लोग कितने ढूंगी होते हैं चलो मेरे साथ अब बताओ कहा है वो चलो लोग जा महाराज मैं तो आपका नाम सुनकर आपके जरंग छुनाँगा अथत्य तुम हमारे चरंचुने नहीं हमारी तपस्या के सीने में खंजर भुगने आई हो लेकिन एक बात सुन ले कन्या सुन्दर नारी के स्फष से हमारी तपस्या भंग नहीं होगी सफष करने वाले का जीवन खुद भंग हो जाएगा मुखबत हुई मेरे से या मैंनों में निंदिया निंद में सुपने सुपनों में तुष में मेरा तबते मेरे मेना है प्यासे मुखबत बड़ी बेवफा है जिसने की दोखा खाया ने इन गवाई चैन उटाया तावा तावा दिल ना लगाना जूटा है ये ख्याल ये प्यार के कदर तू जानी नहीं नारा में हबर पहचानी नहीं पहचानता हूँ मैं होती है बेवफा तू ने जरा बता किसका हुआ भला अर ने जरा ये ये बार को दिल नहीं हुआ जिसने की दोखा खाया ने इन गवाई चैन उटाया तावा तावा दिल ना लगाना जोड़ा है ये ख्याल मतलब की दोस्ती मतलब का प्यार है ये लालती जहां बैसे कयार है अनुमूल प्यार की कीमत नफू लगा दिखती नहीं कभी बेत तो आजबा सुन शोख हसी जूट ना जल रूए दिखा मुखबत हुई मेरे सुएया नेनों में निंदिया नेन में सुपने तुपनों में तुप तुझ में लेया सुप तिल मेरे नेना है लप्याते बाह में बाहे पाजा मेरे दिल गुबा मेरे दिल धुबा तुचाहती है क्या तुचाहती है क्या बाहू के लोचगू, तरह मैं भी सोच यूँ, तो मुझको माप कर, सुने मेरी दोलो, उत्रा के दे आएगा, महाबत बड़ी बेवफा है, जिसने की धोका खाया, में इंदगावाई के लुटाया, तावा तावा, दिल ना लगाना, जोटा है ये खाया, कोई खास बात रहे हैं? बात तो खास ही अंक्ल, आप तो जानते हैं, जी चीज़ को हसल करने की मैं, एक बार दिल में सोच ज़ता हूं उसे, उसे मैं, तो उसे खासिते हो, ये ना, जी अंक्ल, अच्छा बैठे, आप शानाओ नहीं, ये बताओ क्या चाहते हो, वो, अंकल, व दोनों बाप पेटों का नामों निशान मिटा दूगा यह चाटा हमेशाद तुम्हें तुम्हारी हैसियत याद दिलाता रहेगा आउट यूग अंकल, जब बड़ापर जवानी परवार करता है तो जवानी बात असानी से परदाश कर सकती है लेकिन जब जवानी परवार करती है तो परवापर परदाश नहीं कर पता एक तमाचा उसने बरसों पहले मेरे गाल पे बिमारा था हाँ आई, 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 आई सक्टन, क्यों नहीं यह बच्चों का खेज, हम रिष्टीन बदल दे सत्यन, अपनी जबान खोलने से पहले जड़ा अपनी आउकात देख लिया करो आज उसने अपने कफन में दूसरी कील ठोक ली है लेकिन बेटे, चलवाजी में कोई खलत कदम मत उठाना वो बहुती खतरनाक जड़ी इनसान है जड़ी मैं भी कम नहीं हूँ ड़ी उसे कह दी दियेगा प्रेम जो चाहता है उसे हासल करके ही छोड़ता है तुम नहीं जानती है कि प्रेम क्या कहता है तो मैं नहीं मालूं कि प्रेम उसका बात किपनी किरुवा आत्नि उसे पूराजनी चाहर बहन आता है तॉलेट के नशी ने आपको इतना पागल बना दिया है कि आपको हरादी छोटा नजर आता है जैदी अगर आप जिद्धी है तो मैं भी आप ही की बेटी हूँ मैं शादी करूंगी तो फिर फ्रेम से करना जहर खाकर जान दे दूगी यह क्या कह रही हो बेटी हवर्दार जो कभी जेहर खाने की बात कहीं तो जहर खाये तुम्हारे तुष्माव हलो यह स्पीकिंग अ इतना वदाए कि आपने वो और्डर कर दिया नहीं कर दिया ना आइक य वेरी माच यू वेरी माच गॉड इंकल गुड मोरीं वेरी गुड मोरीं पर यूड मॉनिंग जी पहर अफ्षोर्ट है कि रुगुश्य के हालत में तुम पर हाथ उटा दें इस और राइट एंकल इंग रिलिस वर्डेट अप क्यों प्रेम प्रेम इस गाड़ी तुम्हें कैसे लेगे जी वह अच्छी गोड तो यह लो चावी आज से इस गाड़ी के मली कुम हूं नेकिन अंकल ओ ओ प्रेम अब तुम पराया आदमी नहीं रहे घर के हो गए थैंक्यो क्या वात इंसेक्टर हमें आपकी गाड़ी की तलाशी लेगी है दिखी खुलिए प्लीज गाड़ी की तलाशी जी हां क्यों आप जानते हैं यह गाड़ी किसकी है हम सब जानते हैं जल दिखेजिए आप तो ऐसा सोच रहे हैं इंस्पेक्टर जैसे यह गाड़ी किसी लगलर की है खुलिए यह टैजी खुलिए ओपन इट प्लीज अपना इसलिए जादती बर्दाश्ट करता आया हूं तो कि मबसुन इकटे रहे दोस्त रहे लेकिन आजकल के लड़कों में बर्दाश्ट करने का मादा बिलकुल नहीं है और श्री बच्पन से मैंने प्रेम को हारने की आदत नहीं सिखाई हैं बहुत बेवकूब तुम ब नहीं सिखा वो कभी जीत नहीं सकता और इसलिए देखने ना तुम्हारा बैटा प्रेम किसी दिन इस जीत की कोशिश में अपनी सिंखी से हार बैठेगा और उसकी मौत का करना तुम हो कि तुम मौत से खेलने वाले मौत से ड़ते नहीं केप्टन मैंने तुम्हां तरफ पी पीट बेवार नहीं करेगा तुम मुझे थंकी दे रहे हैं केप्टन में आज तक तक तुम से हारता आया हूं लेकिन अज मेरी बारी है केप्टन आओ बिटे मैं चान की बोल रही है तुम से कितनी बार का है कि यहां फोन मत किया करो यह शाका कौन है बोलो क्या बात है यह आदमी बहुत खतरनाक है मुझसे मेरी बेटे की बारे में पूछ रहा था शाका को यह अपनी लगत नहीं ले क्या बखते हो रेक पर जई क्याप्टिन की जिन्दगी में ऐसा हुआ करता था खरमदास की जिन्दगी में पहले बार ऐसा हुआ है क्या पुलिस ने हमारे सारा मल बख़ लिया है देखो हमारा कोई भी आदमी पुलिस के हाथ नहीं लगना चाहिए जिसका मुझे ड़ता वो ही हुआ उसने हमारे कड़े पे छबा माल के सारा माल जब्त कर लिया है देखनी यह सब हो कैसे वारे बेवकूफी और जानत की वज़े से अगर शाका हमारे साथ कुछ दिन और गैंग में रहा तो मैं और तुम दोनों जेल में होंगे और जिंदी की मचे की पीसेंगे लेकर शाकार साथ कभी नियुक्ता जाका क्या का सकता है मैं तुम से बहतर जानता हूँ इससे पहले कि वो कोई हम पर अगला बार करे हमें उसके सुभान हमेश अगले बंकर देनी चालिए ठीट अलाव बोत बना बाश्चा है छूड गया गड़ो किस नीए यह माची से का हर्ट टो कीज जेड़ क्या चकर है कोई चकर नहीं कासाम भाई की बीड़ी बिना मतलब के कोई नीजलाता है सेड़ तुम्हारा नाम बहुत सुना है इंडिया में नवा आया क्या क्यों सालाख की दुनिया अपना काम देखेला है और तू बलता खाली नाम सुने लाए कामी तो लाया हूं तुम्हारे लिए अरे नहरे भाई अभी छोट के आई लाओं फिर अंदर भेजने लाए क्या बहुत अरजेंट काम है किसे को लंबा करने का तो नहीं है नहीं अचा सजार दुबा अचीसजार अभी पच्छीसजार काम हो जाने के बात अदमी यह है कि आज़ पूरे मेरे मारेक तु सबसे पहले इसी को तो खलास करने का था यह तो वपर वाले ने बोनस गज़ दिया जा सेट अराम से जा के सोजा कल तक तेरे को इसके खलास होने की ख़बर मिल जाएगे निशाना गलत नहीं हुआ बिड़ो मैंने जानबूच के गलत मारा है क्योंके कासम भाई किसी की पीठ पेवार नहीं करता है भाई बात है तुम्हारे केरेक्टर में कासम भाई पहचान लिया है पहचानूंगा कैसे नहीं मेरी आदाश बहुत तेज है और मेरा चाकू से ज्यादा तेज है चाहे दूर दिन की भाद बोले नहीं होता है कासम भाई जब तक हिसाब चुकता नकले बात नहीं भूला करता शाका कासम खुदा की ये दिन बड़ी मुश्किल से गुजारे हैं मैंने जेल में चलने काल चाकू ये मेरी खुशनसीबी है कि तुम मुझे दूसरी बार सेवा करने का मौका दे रहे हैं लेकिन, मैं तुसरो कहते आर्स नहीं रादे प्रूदू ये वीन बादू ओन करने बादे एकितमके चिए... ओन कर दो ओन करने कर दो एन्मस्जा... मैंने बादे खर लिफादू आल्ल्भ बादे उल्हां लादे लीव एकिति उल्ल։ ला इलाह इलाह अक्बर का मतलब होता है कि अल्हा बड़ बाश्या है और वो बाश्या नहीं चाहता कि अपमी तेरे साथ लड़ाई हो गय का नहीं शाका क्यों प्रफित कांता इसका क्यार्य मिला तो मजबोर कर दो किमेरे कप्ड केम हे आजाए पर अगर वो सिंद्धा नहीं मिलता तो उसकी लाश को लेकर आओ, समझे, चाओ क्या बात है शाका, यह लोग तो भी क्यों पकड़ के लिए जा रहे ही इस्पेक्टर साहब, क्या क्या है मेरे शाका ने यह बुन्दों और बदमाशों के बहुत बड़े ग्रोव में काम करता है इस ग्रोव ने बहुत सा कत्ल भी किये नहीं, नहीं इस्पेक्टर साहम, मेरे शाका ऐसा नहीं है हमारे पास सबूत है इसका, तभी तो बकड़ने आये हैं इसे चला ले चला इसे कुछा रूपक्टर करता है कि मेरे सब्सुराण वालों का टामटेबल है जितने दिन वो कहते है, उतने दिन वाल हैना पड़ता है तेरे को सालियाल हैं? हाँ सालियां तो नहीं है लेकिन सालिय बहुत हैं, इतने की गिन्ना मुश्कित सुभा परेड करवाते हैं चक्की पे सुआते हैं यह तुरे ससुरान वाले है या पुलीस वाले है वही तो क्या मेरा मतलब है कि सब के सब पुलीस में है आप लोग सोच रहे हैं मैं अंदर कर दिया कौन हूं क्या हूं मैं बड़े काम काते हैं दोस्तों के लिए ठालो और दुश्वनों के लिए तल्मार मतलब की बात करो तुम लोग कैप्टन के पर काटना चाहते हैं और कैप्टन तुम्हारे पर काटना चाहते हैं अगर तुम मुझे अपने साथ मिला लो तो कैप्टन के पर तो क्या उसका सर भी काट सकते हैं तुम कहने के चाहते हैं कैप्टन को मानने के लिए मेरे पास एक ऐसा हत्यार है कैप्टन की अपनी असली बेटी मेना कैप्टन की लड़की तुम्हारे पास है मैं तुम्हें उसकी मू मांग यह किमत दूगा मिस्टर मिस्टर जॉन यस मिस्टर जॉन वो लड़की तुम्हें लोटा दो लेकिन मेरी दो शर्ते कैप्टन के सारे खान्नान का सफाया यह होगा मेरी अलाग की मौत का इंतखा कैप्टन की दौलत का आदा हिस्सा मिस्टर जॉन हमें मनजूर है क्या मीना आपी का नाम है जी हां क्यों क्या बात है शाका का एक्सिडेंट हो गया है एक्सिडेंट कहां टेंबूर में इस वक्त मों गाडी में ब्रोश पड़ा है हम उस अस्प्तार ले जा रहे है चाची आज में तेरा असली रूप देखना है किस शैतान को मैंने अपना खून पिलाकर बढ़ा किया जिसने मेरी ममता का गला खोड़ दिया आज उसी किस सूरत देखना है चाची तुम्जे गल समझ रही हो खबरदार जो मुझे चाची का तेरी सारी जिंदगी जैल में कटी और तु जूट बोलता रहा तो के बाज मैंने तुझे अनाथ समझ कर सहरा दिया काँ जाने तुने कितने बच्चों का अनाथ कर दिया होगा चाची मैंने तुझे अपनी अउलाद की तरह पादा और तुने तुने मुझे यह बै उलाद कर दिया आज तेरे ही पापो के कारण तेरे साथ ही मेरे बच्चे को उठाकर ले गए मीना याद रखने शाका भगवान तुझे कभी माफ नहीं करेगा कभी माफ नहीं करेगा कभी माफ नहीं करेगा चाची चीज दिन तुम्हे असलियत का पता चलेगा असलियत? कैसी असलियत? बताइने आर छुपा मत ते कपूं तेरे दूस से तरे वाती जान देगा बोल मुझे मालू मैं कासम भाई लेकिन अभी वक्त नहीं आया जब वक्त आएगा तब तो ही नहीं मैं भी तुम्हेर साथ कहूंगा अल्ला बहुत बड़ा बाश्या है रे चीओ मेरे दोस्त कैप्टैन यह है शाका की चाती जिसे वो मां से भी बढ़कर समझता किता तुम आज इतने बरसों की बाद मेरे भी तो उसी तरह गुनाहों के रंग में रंगे हुए जमाना बदल गया लेकिन तुम नहीं बदल गया और तुम कौनसी बदल गई हो तुमने तुम उससे भी बड़ा गुना किया है अपने पती की जिन्दगी को खत्म करने के लिए तुमने मेरे दुश्मन शाका को पना दी है ताके मौखा मिलते ही वो मजे खत्म कर दे और तुम अपनी पिछली जिन्दगी का बदल अब उससे ले सको हुम पादने और मारने की ताकत इंसान के हाथ में कहा सबसे बड़ी ताकत वो भगवाल है यह उसी का इंसाफ है जो तुमारे दुश्मन को मेरे घर में बना दी यह तुमारे ही घुनाहों का फल है जो तुम अपनी एकलोती बेटी का प्यार भी नहीं पासके है रहे तुम वक्ष से पहले भुलय हो गए ये मुझे ग्लाओ कि लगता है तुम्हेरे निमाख सट्यागया is बेटी का प्यार मैंने नहीं तुम्ने ख़ुया है मेरी बेटी तो मेरे साथ है जो अपनी माँ से बहुत नफरत करती है फेके को करती है वो मुसे नफरत इसलिए करती है क्योंकि वो मेरे बेटी नहीं है क्या वगपास करें जिसे तुम अपनी बेटी समझ रहे हो वो तुमारे किसी दुश्मिन की चाल है है कि अपनी द्धर्म पत्नी से यह तो पता चली गया होगा कि वो लड़की आपकी अपनी बेटी नहीं है बलके आपके दुश्मिनों की चाल का एक महरा है असली महरा यानि आपकी बेटी मीना मेरे कबसे में है आपके पुराने खादम का बेटा प्रेम अगर आपने मेरी इस फर्माश को पूरा नहीं किया तो मैं बड़े प्रेम से आपकी बेटी को भवान के पास पहुचा दूँगा क्या चाहते हैं तुम बारत लेकर आना चाहता हूं जहेज में आपकी सारी जाइदाद सारा रुपया काला और सफेद हासल करना चाहता हूं और साथ में वो नकली महरा भी है कैप्टन जाब आपका वो मजबूत हाथ जिसने मुझे और मेरे बाप को चांटा मारा था उसी मजबूत हाथ की दोंगलियों की जरसी चिंपर्शे यानिके तुमाम काख़ाद पर दस्तख़त करके सारा काम बहुत आसान हो सकता है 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 जाथा पैग पी चुका हूं कैप्टन बोलो तयार हो मैं तयार हूं यार तेरे सब नाच रहे है यार तेरे सब नाच रहे तेरी सच के चली बारा तेरे मैं सब के जावाँ यार तेरे सब नाच रहे है यार तेरे सब नाच रहे है तेरे मैं सब के जावाँ यार तेरे सब नाच रहे है यार तेरे सब के जावाँ यार तेरे सब नाच रहे है तेरे सब के चली बारा तेरे मैं सब के जावाँ यार तेरे मैं सब के जावाँ यार तेरे मैं सब करें यूम् liksom जा पेटा, रनुमक वल ते तुल पेटा, रनुमक वल और चेहना चरे, पिशारे ये आज भी पूरे होंगे, अब दिल के अर्मान तुमारे पुछ ना कुछ तो खोके रहेगा, पुछ ना कुछ तो खोके रहे जब होगी दिल की बात जब होगी दिल की बात, तेरे मैं सद के जावा प्लार देडरी थ्याज़ नाच ते लेपिन चानद ये चानद ये पारां ये भैंध तब करज के जाओ जूले के दिल में क्या चा ये बात न कोई जाने जिसके लिए बेचैन है तू जिसके लिए बेचैन है तू वो फिक्री बनेगी बात तेरे मैं सब के जावाँ जा जिसके लिए बेचैन है तू जिसके लिए बेचैन है तू जिसके लिए बात तेरे मैं सब के जावाँ जा जावाँ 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 मुझे दिल न मिले, ऐसी घड़ी, कुछ दिल न मिले, ऐसी घड़ी, इभर्चे दुशी मना ले अगर ये मुझा निकल गया तो, अगर ये मुझा निकल गया तो, बलता रहेगा तेरे मैं सद के जावा यार, तेरे सब नाच रहे है यार तेरे सब नाच रहे, तेरी सद के चली बारा, तेरे मैं सद के जावा यार तेरे सब नाच रहे, तेरे सद के चली बारा, तेरे मैं सद के जावा तेरे सांवा प्रफुर्दार तुम बाप बेटे जिन्द की भर हमसे मजाग करते रहे और हमने एक ही मजाग किया और बुरा मान गए तुम क्या समझते थे के कैप्टन की बेटी की शादी इतने मामुली धंग से होगी इस मंदप के सूनेपन को देख कर ये तुम समझ जाना चाहिए था कि शादी नहीं मजाखे दूले राच्चा तुम कहना का चाहते हो कैप्टन मैं बड़ी सीधी साधी सी बात कर रहा हूं सत्यां मेरी बेटी के देज में तुम और तुम्हारा बेटा मेरी सारी तौलत दे जाना चाहते थे वाइस कैप्टन होकर कैप्टन को टोपी पना रहे थे तुम इस सरह नहीं मान होगे कैप्टन बगाए यस सर जो और इसी वक्त जाकर इसकी लड़की को गोली मारता हूं जी लड़की का हूं है तुम वागे बच्चो प्रेम अब तो तुम दौनों बाप बेटों का इस दुनिया से हमेशा के लिए गायब होने का वक्त आगया और साथी का भी जिसने 16 साल तक हमारी बेटी बनकर हमसे और हमारे ज़स्पास से खेला क्यों अप्रेम डालिंग अब तो मांते हो ना के बाजी कैप्टन के हाथ में है जा और जाकर उस को खत्म कर तो जाओ क्यों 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 होता है कि वह अपने आपको अकल बंद समझें लेकिन उसे यह कभी हक नहीं होता कि वह दूसरों को बेवाखूर समझें अब दो राम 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 विवाख के इस शुब अफसर पर यह अशुब चीज हाथ में अच्छी नहीं लगती लाओ मुझे दे दो कहीं मैंने गोड़ा दबा दिया तो कुत्ते की मौत मारे जाओगे तर्वाजा खोलो साथ्योग आए तो थे यह लोग खुश्यू का बाजा बजाते हुए लेकिन अब बैंट वालों से कहो कि मर्सिया बजाते हुए बड़ी इज़त के साथ इन्हें अपने घर छोड़ाए कि अगर जिन्दीगी चाहता है तो मेरी बेटी मेरे हवाले करते हैं वरना मैं यहीं सब को गोलिया मार मार कर छलनी कर दूंगी बेटी कौन सी बेटी जिससे जनम मैंने दिया है और जिसकी रगों में तुम्हारा खून है तुमने मुझे ठुकराया मेरी और लाद को ठुकराया सारी दुनिया उसे मेरी नजाइस नजाइस बेटी कहती रही लेकिन ममता ने मुझे असरी कादम दिया बता है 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 था तुम ने शुपत्ज है मेरे बेटी को मात कर था रारा जो आज उसका बदला लेने कर तुम्हारे दोनों बेटियां तुम्हारे दोनों बीलियां और तुम यहां तरफ तरफ कदब मरोगे और वहां मेरे बच्छों की आत्मों को शांती में चलो एक लाइन में खड़े हो जो अब बोलो कैट्टन बाजी किसके हाथ में है हम आउस कुट्ले तुम और तुम्हारा अब बेटा भी लाइन में लगजाओ चलो तुम लोग एक ही थाली के चट्चे बढ़ते हो आज मैं तुम्हारे खून से होली खेलूगा और तुम्हारे माद पर कह कह लगाओंगा जो लोग बहुत कहीं लगाते हैं वो लोग मरने के बाद भी आसुबाते हैं क्या समझा यह मत समझना के कासम भाई का निशाना पोकल है खंजर अगर सीने पे मारता ना तो कसम खोड़ा की सुरंग बना के दूसरी तरफ निकल जाता था मगर क्या है कि तुए टफोरी बाद और फांदेबाद लोगों के साथ शरीफ लोगों को भी लपेट रहा था मैंने तेरो को रूख लिया है क्योंकि अल्ला बहुत बड़ा बाद्शा है समझा अब यहां खून की होली खेली जाएगी और उसमें सबसे पहले रंग तेरे खून का होगा यह रंग तेरे को बहुत भारी पड़ेगा विड़ू यह कसम भाई के खून का रंग है कसम खुदा की जिन्दगी उतर जाएगी मगर रंग नहीं उतरने वाला अच्छा अभी दे तुने तुने हमेशे नहत्तों बर्वार किया है देख लिए मैं भी नहत्या हूँ चला दिल खोल कर गुलियां चला ताकि मन में कोई कसक न रहे जाए कुछ दिल काहर की अवलाद पाक पाकता जाओ गुलिये चलाता जाओ आज तेरी मौत तेरे सामने कड़ी है क्याप्टन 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 आज तु दुनिया के आखरी कोने में भी पहुँ जाएगा ना तो भी मैं तेरा पीचर ही चलूगा क्याप्टन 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 इंचूरों को पहचान इंपर वीच साल पुराने कहने लिखिए यह यह वो छुड़ा है जो तुने मेरी मा की कोख में भोग दिया था हराम खोर और यह वो छुड़ा है जो तुने मेरे बाप की पीट में मारा था जाने कितने मजबूर और मासुम तेरे जुम से चीखे होंगे चिलाए होंगे आज तुभी चीख चिलाए हराम जाने सर यह क्या कर रहे हैं आप कानुन कर रखवाले होकर खुद कानुन को अपने हाथ में ले रहे मैं मैं भूल गया था कि मैं एक ऑफिसर हूं मैं अपने आपको भूलिया था मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे माबाप की आत्मा चिला चिला कर अपना इंतकाम मांग रही है अच्छा लग मेरे अंदर उस बेटे ने जनम दे लिया जो बिस साल से जवर्दी के अंदर अपने इंतकाम की जारा को चुपाए हुए था जी पुली डंडे मारती थी आज सुलूट मार रहे लिए चकर क्या बचा अच्छी तुम्हें हमेशा पूछती थी कि मैं क्या करता हूं कहां जाता हूं और मैं यह कहता था कि मैं से सुलाल जाता हूं तरसल मुझे मुझरिमो की गैंग में घुशकर जुन को खतम करने के लिए मुझरिमो का भेस अपना न पड़ा चाची तेरे पती ने मेरे माबाप छीन लिये लेकिन इसका इंसाव यह हो जाता है मुझे तुझे सी मादे दी राजा जी अशाद याद है कासम भाई एक दिन मैंने काहता हूं जब वक्त आएगा तो हम तुनों मिलकर कहेंगे अशाद है अशाद है अशाद है अशाद है झाल झाल